विए बतल नमस्ते मेरी मम्मी कितने मैंने से चटी महीया बनाई है हम दोने त्यारी करें कितने टूट लग दिया चटी महीया हूँ जइ नमस्ते हम चट माही app बनाई हैं चटे चपते बनाई हूँ वीडियो बनाने के लिए तो बहुत मेहनत लगा इसमें बनाने में चटी मैया आप लोग तो पता है चटी मैं बनाने में कितना मेहनत लगता है तो परिया से अंतयार भी की हैं चटी मैया के तो हमने ये सब फल भी चड़ाए हैं माला भी बना के अपने हा बहुत अच्छे से बनाई है इसमें बहुत सारा फल लगता है बहुत ज़्यादा ही लगता है तो हमने इसमें रखे हैं अभी नारियर भी रखे हैं फल भी रखे हैं बहुत सारा बहुत मेंनत लगता है यह सब करने में जुटाने में बहुत मेंनत भी लगा है इसमें आनेए परकार की फल लगता है जितना आप चड़ा सकते हैं जितना आप कर सकते हैं हमने बहुत सारा देखी आप लोग ते देखी रहे हैं इतना मेहनत से हम बनाए हैं इसमें बहुत मेहनत लगा है चाकी मिया बनाने में ठीक है तो छटी में एक ऐसा तेहवार है कि इसमें हर चीज नया ही नया किया जाता है नया समान लिया जाता है और डलिया भी नया ही करदा जाता है लेकिन जिसके पास मेरे पास में तो खरीबती नहीं हूँ मेरे पास है तो नहीं लेती हूँ लेकिन इसमें हर चीज नया नया लिया जाता है और यहां पे तो गोबर भी नहीं मिलता है कि हम कंड़ा बनाए गोबर के जैसे हम गैसे बना लेते हैं पुवा पकवान देशी घ पूले पर बनता है तो यह मिट्की भी नहीं मिलता है सर में की मतलब चूला बनाएं मिट्की का उसने हम बनाएं और साथ छटी में या के दोस्तों इसमें प्पड़ा से लेके हर चीज नया ही किया जाता है लोगता ही है तो दोस्तों हम इसमें गीत भी सुनाने दे रहे हूं आप लोगते हैं शट में या के एरा वाजे फरेला गावद से कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे फरेला गावद से कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे पर सुगा मेरा रास कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे फरेला गावद से कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे फरेला रास अर्यर मुदी आजे फरेला गावद से कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे फरेला गावद से कोई पर सुगा मेरा रास अर्यर मुदी आजे फरेला रास अर्यर मुदी आजे फरेला गावद से दोस्तों इसमें जो भी गलती हो तो किर्प्या माप कीजिएगा लोग क्योंकि छटी मया गति हुआ रहें सनम फेमिली बुलोग के लाइक आउ सस्क्राइब जरूर कीजिएगा प्यार दूलार के सपोर्ट जरूर कीजिएगा नमस्ते जय चटी मया जरूर बोलिएगा कमेंट भी कीजिएगा जय चटी मया झाल